गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। सो, कैसे हैं दोस्तों आप सभी लोग? आई होप बहुत ही बढ़िया होंगे और स्टडी भी आप लोगों हो सकता है कर रहे हों अथवा ना कर रहे हों। चलिए कोई बात नहीं, आपका आज हम सिलेबस डिस्कस करेंगे और बहुत ही जल्दी आपकी क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। लेकिन आप लोग जो है फर्स्ट सेमेस्टर का पढ़ते रहिएगा दोस्तों, क्योंकि इसका भी आपका एग्ज़ाम होना है। ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें कि इसका एग्ज़ाम नहीं देना है, ठीक है। सभी को पता है एग्ज़ाम इसका भी होना है और इसके साथ ही साथ आपका सेकंड सेमेस्टर जो है उसका भी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुका है आपके कॉलेजेस में, ठीक है। और हम भी बहुत ही जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं, बस पहले थोड़ा सा सिलेबस डिस्कस कर लिया जाए ऑल इंजीनियरिंग ब्रांच का, और फिर इसके साथ जैसे ही सिलेबस कंप्लीट होता है तो हम आपका प्रिपरेशन जो है स्टार्ट करवा देंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए तो दोस्तों आज जो हम सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं वो Polytechnic Second Semester का है और ये जो ब्रांच सेलेक्ट करी गई है आज वो है केमिकल इंजीनियरिंग ब्रांच। ध्यान दीजिए जो ब्रांच है वो केमिकल इंजीनियरिंग है। हम दो, अ, हम लोग दोस्तों देखिए सिविल का देख चुके हैं, हम लोग इलेक्ट्रिकल का देख चुके हैं दोस्तों, हम लोग मैकेनिकल का देख चुके, देख चुके हैं सिलेबस। ये तीन ब्रांच हम लोग जो है कवर कर चुके हैं, ठीक है। और आज हम जो है सिलेबस देखने वाले हैं दोस्तों वो देखने वाले हैं हम लोग केमिकल इंजीनियरिंग का, ठीक है। और बचेगा हमारा एक ब्रांच और इलेक्ट्रॉनिक्स, तो उसका भी हम बहुत जल्दी आपके साथ शेयर कर देंगे। अगर कोई अदर ब्रांच का स्टूडेंट्स भी हम लोगों के साथ जुड़ा हुआ है तो बेझिझक वो कमेंट्स कर सकता है कि सर मेरा ब्रांच ये है और मेरा सिलेबस बता दीजिए, मुझे कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है पढ़ने होंगे, ठीक है दोस्तों। मेनली जो हम लेकर के ब्रांचेस चल रहे हैं वो यही सारी ब्रांचेस हैं, लेकिन अगर आप में से कोई स्टूडेंट ऐसा है जो अदर ब्रांच का है तो बेझिझक कमेंट कर सकता है, ठीक है। और उसमें जो भी सब्जेक्ट हमें लगेंगे कि जो हम आपका प्रिपेयर करा सकते हैं तो बिल्कुल कराएँगे, आप बिल्कुल भी इससे बेझिझक रहिएगा, ठीक है। और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए तो केमिकल इंजीनियरिंग ब्रांच जो है दोस्तों और इसका जो Polytechnic Second Semester है, ठीक है, इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट जो है स्टूडेंट्स को पढ़ने होंगे, चलिए डिस्कस करते हैं आज के लेक्चर में। ओके दोस्तों, तो देखिए आप लोगों को दोस्तों कुल मिलाकर के यहाँ पे जो है छः सब्जेक्ट पढ़ने हैं, जैसे कि सभी इंजीनियरिंग ब्रांच में मैंने बताए हुए हैं, टोटल छः सब्जेक्ट है, ठीक है। और लगभग, अ, दो से तीन जो सब्जेक्ट मुझे देखने को मिले हैं वो सेम है, ठीक है ना। जिसमें कि पहला अगर सब्जेक्ट की मैं बात करूँ तो जो आपका दोस्तों यहाँ पे Applied Mathematics First ये सब्जेक्ट है, ये सभी इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए कॉमन है। ध्यान दीजिए सभी इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए कॉमन है। इसके बाद दोस्तों एक सब्जेक्ट है, जैसे कि मैं बात करूँ Applied Physics सेकंड, तो ये सब्जेक्ट जो है सिविल में नहीं है और मुझे देखने को मिला है कि बाकी इंजीनियरिंग ब्रांच में है।
ठीक है। जैसे कि मैंने आपको इलेक्ट्रिकल का बताया था तो उसमें था, ठीक है। इसके साथ ही साथ मैंने दोस्तों आपको कह सकते हैं, मैंने अभी जस्ट हाँ मैकेनिकल का बताया था, मैकेनिकल ऑटो मैकेनिकल प्रोडक्शन, तो उसमें भी ये सब्जेक्ट आपका था, ठीक है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ आपका मैकेनिक्स, तीसरा जो आपका सब्जेक्ट है, तो ये सिविल में था, मैकेनिकल में है, इलेक्ट्रिकल में नहीं है, ठीक है ना। तो लगभग आपके सब्जेक्ट सेम है, लेकिन ध्यान दीजिए आप अपनी ब्रांच का कि आपको कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ठीक है ना। तो ये है आपका केमिकल ब्रांच के लिए। तो पहला दोस्तों आपका आता है applied mathematics second, okay. So ये आपको सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है। और ये आपका रिटर्न होता है, मतलब इसका आपको लिखित एग्जाम देना होता है, ठीक है। और साथ ही साथ इसके प्रैक्टिकल मार्क भी इसमें जो है ऐड करे जाते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं Applied Physics सेकंड। तो ये भी आपका एक रिटर्न एग्जाम है, इसको आपको लिखित देना होता है, ठीक है। इसको पढ़ना पड़ेगा, फिर इसका एग्ज़ाम होगा आपका। अब देखिए वो रिटर्न भी हो सकता है, आपका ऑनलाइन भी हो सकता है, ठीक है। सो ये इस पर कोई डिपेंडेंट नहीं है हम लोग, मतलब ये है कि किसी ना किसी तरीके से एग्ज़ाम तो देना ही होगा इसका, ठीक है। इसके बाद आता है अप्लाइड मैकेनिक्स, तीसरा जो सब्जेक्ट है, ठीक है, इसको मैं पढ़ाने वाला हूँ आप लोगों को, सो परेशान बिल्कुल भी ना हूँ। अप्लाइड मैकेनिक्स, ठीक है, ये आपका देखिए सिविल ब्रांच जो है उसमें भी है, आपका मैकेनिकल में भी है और केमिकल में भी मिल गया, तो इसको हम आपको जो है तैयार करा देंगे। और साथ ही साथ Applied Mathematics भी मैं ही आपको पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए तो ये तीसरा सब्जेक्ट कवर हुआ। चौथे की अगर बात करें दोस्तों तो चौथा है basics of mechanical and civil engineering. तो ये भी सब्जेक्ट जो है लगभग सभी ब्रांच के लिए रखा गया है, ठीक है ना। और लगभग ये सब्जेक्ट सभी के लिए सेम है, नेम इसका अलग-अलग कर दिया है, ठीक है ना। जैसा कि मैंने बताया भी था कि अगर सिविल में बात करें तो उसे हम लोग वहाँ पे दोस्तों इसको बी एम ई बोलते हैं, ठीक है ना। मतलब जिस ब्रांच के बारे में बात करेंगे उसका नेम गायब कर देते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आ जाता है, ठीक है ना, सिविल में। और अगर हम लोग इलेक्ट्रिकल में बात करेंगे तो इलेक्ट्रिकल गायब कर दिया जाता है, सिविल इंजीनियरिंग कर दिया जाता है, basics of mechanical and civil engineering, समझ रहे हैं। यहाँ ई की जगह सी आ जाता है। और जब मैकेनिकल में बात करते हैं तो मैकेनिकल को गायब करके इलेक्ट्रिकल एंड सिविल कर दिया जाता है, ठीक है ना, समझ रहे हैं आप लोग। तो ये आपको पढ़ना है केमिकल ब्रांच के स्टूडेंट्स को भी। और इसका पांचवा सब्जेक्ट जो है वो है mechanical operation and solid handling, ठीक है ना। तो ये सब्जेक्ट भी पढ़ना है दोस्तों केमिकल ब्रांच के स्टूडेंट्स को, ध्यान दीजिए सारे सारे सब्जेक्ट। और pdf नोट को जो है टेलीग्राम ग्रुप पर दे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लीजिए जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया हुआ, ठीक है ना, आपका ही बेनिफिट है। और अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी इसका रख सकते हैं, ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट अगर नहीं लिया है दोस्तों अभी तक तो, ठीक है।
चलिए बात करते हैं अगला सब्जेक्ट। तो देखिए ये भी रिटर्न होता है आपका पाँचवा सब्जेक्ट। इसके बाद दोस्तों जो छठवां सब्जेक्ट है आपका जर्नल वर्कशॉप प्रैक्टिस सेकंड, ठीक है, मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है। तो ये प्रैक्टिकली सब्जेक्ट है और ये ऑल इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए सेम है। ध्यान दीजिए ये एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, ठीक है। इसका केवल आपका वाइवा होगा, आपका जो है एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उन्हीं का आपको जवाब देना, उसी के बेस पर आपके नंबर जो है आपको मिलेंगे, ठीक है ना। वाइवा तो बाकी के सब्जेक्ट में भी होगा, लेकिन उनके साथ साथ उनका रिटन एग्जाम भी आपको देना पड़ेगा। ये जो पांच सब्जेक्ट हैं आप लोगों के, ठीक है, ध्यान दीजिए, ठीक है। जबकि यहाँ वर्कशॉप में ऐसा आपका नहीं होगा, ठीक है ना। चलिए तो ये छः सब्जेक्ट हैं केमिकल इंजीनियरिंग ब्रांच के लिए। स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों अगर आपको लेना है तो, वरना मैं तो यही प्रेफर करूँगा कि pdf नोट्स आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप जो है ज्वाइन कर लीजिए, लिंक यहाँ देखिए दिया गया है, चैनल का भी दिया है, और देखिए इसके साथ ये है आपका टेलीग्राम, ठीक है ना, ये टेलीग्राम का दिया है और ये आपका यूट्यूब चैनल का है। अगर आप किसी के साथ भी शेयर करते हैं और उसको अगर ये बेनिफिट अच्छा लगता है, ठीक है, उसके लिए काम का है, तो वो ज़रूर इस चैनल को ज्वाइन करेगा अगर आप लोग उसके साथ शेयर करेंगे तो। तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिए और बता दीजिएगा कि प्रिपरेशन बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है ना दोस्तों। मैं कोशिश करूँगा कि एक फरवरी से जो है आपका कंटिन्यूसली आपको वीडियो प्रोवाइड करने, करने लगूँ, applied mathematics, applied physics, applied mechanics, ठीक है, और बी एम ई या बी एम सी, ठीक है, जो भी नेम आपके दिए हैं अलग-अलग ब्रांच में इसका अलग-अलग नेम है, हालांकि सब्जेक्ट सेम है, ठीक है। चलिए तो फिर ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी ज़रूर से मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, ठीक है। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेना। ओके दोस्तों, चलिए तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you and thanks for watching.